Hello everyone, welcome back to Step Up Academy. मैं मयंक पालीवाल, आपका Accountancy का मेंटर। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं class 11 accountancy से हमारा अगला chapter, chapter number 5, accounting equation. एक और जबरदस्त चैप्टर बच्चों, अगर आप अपने फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो बच्चों ये चैप्टर हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाएगा। Accountancy पे कमांड बनानी है ना, आप चाहते हैं ना कि Accountancy हमें समझ में आने लग जाए, तो इस तरीके के जितने भी चैप्टर्स हैं बच्चों ये हमारे लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो चलिए समझते हैं आज के इस चैप्टर में कि हमारे पास जो accounting equation है उसका सबसे पहली बात तो मीनिंग क्या होती है। बहुत डिफरेंट तरीके से बच्चों मैं यहां पे उसको एक्सप्रेस करना पसंद करूंगा आज। Accounting equation is a statement of equally between the resources and the sources which finance the resources and is expressed as under resources equals to sources of finance। और दूसरा इसको हम लोग अगर Accountancy के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो assets always equals to capital plus liabilities। आपको पता है बच्चों इसके अंदर बहुत कुछ छुपा हुआ है। मैं तो आपसे कह रहा हूं कि पूरी Accountancy की आत्मा जो है ना वो इसी के अंदर बसी हुई होती है। अब एक एक करके जरा इसको हम लोग यहाँ पे डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। हमने पूरा रीडिंग एक बार में लगा लिया है। तो accounting equation अपने आप में क्या है, ये अपने आप में एक तरीके का स्टेटमेंट होता है जो कि ये शो करता है कि आपके पास बिजनेस में जितने भी रिसोर्सेज होते हैं, मतलब आपके पास बिजनेस में जितने भी एसेट्स होते हैं, इन्हीं को हम लोग रिसोर्सेज बोलते हैं। ये सारे के सारे एसेट्स आते कहां से हैं? ये आते हैं किसी ना किसी सोर्स से सर। और ये जो रिसोर्स है और ये जो सोर्स है, ये दोनों हमेशा क्या होंगे, इक्वल ही होंगे। अभी एक्सप्लेन कर देता हूं मैं आप लोगों के लिए। यहां पर आप देख सकते हैं बच्चों की resources equals to sources of finance लिखा हुआ है। मतलब आपका जो बिजनेस है ना, बिजनेस होता है हमेशा जीरो से स्टार्ट। बिजनेस का अपना खुद का कुछ भी नहीं होता है। बिजनेस के पास जितने भी रिसोर्सेज होते हैं, मतलब बिजनेस के पास जितने भी एसेट्स होते हैं, ये बिजनेस को कोई ना कोई लाके देता है। तो जितने भी एसेट्स या रिसोर्सेज बिजनेस के पास हैं उसमें से एक हिस्सा किसने लाके दिया होगा, बिजनेसमैन ने, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कैपिटल। और एक हिस्सा हम लोगों ने कहां से लिया होगा, आउटसाइडर से, जिसको क्या बोला जाता है, liabilities. That's why आपके जो एसेट्स हैं बिजनेस के अंदर वो हमेशा किसके बराबर होंगे, कैपिटल प्लस liabilities के। तो एक बार फिर से समझने की कोशिश करेंगे कि बिजनेस कैसे स्टार्ट होता है। सर बिजनेस स्टार्ट होता है हमेशा जीरो से। बिजनेस के पास अपना खुद का कुछ भी नहीं होता है। बिजनेस के पास जितने भी एसेट्स होते हैं, जितने भी सोर्सेज होते हैं, भाई वो कहां से आएंगे? तो मैं आपको एक डिफरेंट तरीके से समझाता हूं बच्चों। बिजनेस में जो फाइनेंस का सोर्स होता है ना, वो दो ही सोर्स होते हैं, ओनर्स फंड और बोरोड फंड। मतलब बिजनेस के पास जो कुछ भी है वो कहां से आया होगा, ओनर्स फंड से, तो हम उसको क्या बोलेंगे, कैपिटल। या फिर हमने क्या किया होगा सर, हमने बोरोइंग्स कर ली होंगी, कैपिटल कम पड़ जाती है तो आप लोग क्या करते हैं सर, हम लोग उधार ले लेते हैं। तो यहां पर इसको बच्चों बोरोड फंड्स को क्या बोला जाता है, liabilities. तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास जितने भी रिसोर्सेज होते हैं वो हमेशा किसके बराबर होंगे, सोर्सेज के। या फिर हम इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि हमारे पास जितने भी एसेट्स होंगे बिजनेस में, जितनी भी हमारे पास बिजनेस के अंदर प्रॉपर्टीज होंगी, हर वो चीज जो कि बिजनेस को ऑपरेट करने में आपकी हेल्प करेगा, उन्हीं को तो क्या बोला जाता है, एसेट्स। ये आएंगे कहां से, इसका एक हिस्सा कौन लेकर आएगा सर, बिजनेसमैन। और अगर हमें हमारे रिसोर्सेज कम पड़ जाते हैं तो हम क्या कर लेते हैं बच्चों, बोरो कर लेते हैं, जिसको क्या बोला जाता है, liabilities. तो आपके पास जितने भी एसेट्स हैं वो हमेशा किसके बराबर होंगे, कैपिटल प्लस liabilities के। एकदम क्लियर है। अब ये चीज ना बच्चों ज्यादा बेहतर तरीके से हमको कैसे समझ में आ सकती है, जब हम इसका न्यूमेरिकल अटेम्प्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बच्चों न्यूमेरिकल हम लोग अटेम्प्ट करेंगे यहाँ पर इसका। अब मैं आपको बताऊंगा कि accounting equation कैसे बनाई जाती है और कैसे काम करती है। तो यहां पर अगर हम लोग क्वेश्चन को देखें तो show the accounting equation for the following transactions. बहुत सिंपल ट्रांजैक्शंस लिए हमने, फिर धीरे धीरे हम इन ट्रांजैक्शंस को क्या करते चले जाएंगे, कॉम्प्लेक्स करते चले जाएंगे। तो आप देखेंगे यहाँ पे पहला हमारा क्या है, Muskan started business with cash rupees twenty five thousand, purchase goods from Shyam rupees ten thousand. इसके अलावा sold goods to Sohan costing eighteen hundred for rupees fifteen hundred, यहाँ पे लॉस हो रहा है। और Muskan withdraw withdrew from business five thousand. तो बच्चों यहाँ ये वो ट्रांजैक्शंस हैं और इन ट्रांजैक्शन की हैपनिंग के बाद मैं आपको बता दूं, हर ट्रांजैक्शन की हैपनिंग के बाद आपके जो assets हैं कैपिटल प्लस liabilities के बराबर होता है। तो एक काम करते हैं बच्चों, इसके हम लोग जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन है वो न्यूमेरिकल क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। लेकिन न्यूमेरिकल सॉल्व क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले बच्चों इसका होता है एक फॉर्मेट, तो वो फॉर्मेट मैं आप लोगों को बता देता हूं। यहां पर सबसे पहले बच्चों हम लोगों को जो लिखना पड़ता है वो यहां पर लिखना पड़ता है सीरियल नंबर। तो आप लोग यहां पर मेंशन कर दीजिए बच्चों सीरियल नंबर। सीरियल नंबर के बाद बच्चों हमें लिखना पड़ता है यहां पर ट्रांजैक्शंस। तो मेरा जो अगला हेड बनेगा यहां पर वो बनेगा ट्रांजैक्शंस का। ट्रांजैक्शंस के बाद बच्चों जो हमारी फंडामेंटल accounting equation है आपको वही रिपीट करना होता है कि हमारे पास जितने भी assets होते हैं they are always equals to capital plus liabilities. तो यहां पे बच्चों हो जाएगा हमारे पास assets equals to capital plus liabilities. अब इसके बाद आपको यहाँ पे कुछ लाइनें ड्रॉ करनी है, वो लाइन में यहाँ पे बच्चों फटाफट ड्रॉ कर देता हूं। तो सबसे पहले आप बच्चों यहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दीजिएगा इस तरीके से, एक लाइन हम ड्रॉ कर लेते हैं यहाँ पर। इसके बाद बच्चों यहाँ पर कुछ इस तरीके से आप इसको ड्रॉ करेंगे एंड आफ्टर that यहां से लेके यहां तक ड्रॉ कर दीजिए। तो ये जो मैंने अभी लास्ट में बच्चों यहाँ पर आप लोगों के लिए एक रो तैयार करी है, इसके अंदर मैं assets और liabilities के जो है नेम मेंशन करते चले जाऊंगा। अब यहाँ पे सबसे पहले ट्रांजैक्शन पढ़ लीजिए। पहले ट्रांजैक्शन में आपसे बोला जा रहा है Muskan started business with cash twenty five thousand. कुछ नहीं करना है, हर ट्रांजैक्शन के इफेक्ट निकालिए कि इस ट्रांजैक्शन के आपके assets, कैपिटल और liabilities में क्या चेंजेस आ रहे हैं और जो भी चेंजेस आ रहे हैं वो चेंजेस वहां पे मेंशन कर दीजिए। तो यहाँ पे क्या लिखा है, Muskan started business with cash rupees twenty five thousand. तो यहाँ पे आप सबसे पहले बच्चों मेंशन कर दीजिए कि यहाँ पर सर हमारे पास जो ट्रांजैक्शन नंबर है वो हो गया वन। क्या लिखेंगे अपन लोग यहाँ पे, बिल्कुल स्वीट एंड सिंपल, जितना शॉर्ट कर सकते हैं आप लोग, स्टार्टेड बिजनेस विथ कैश। कितना कैश आ रहा है बिजनेस के अंदर? सर बिजनेस के अंदर आ रहा है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। कैश हमारे लिए क्या होता है सर? एसेट। तो यहां पर बच्चों आप लोग कैश नाम का जो अकाउंट है वो यहां पर आप लोग ओपन कर लीजिए। तो यहां पर मैं काम करता हूं, कैश नाम का अकाउंट ओपन कर लेता हूं।
तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा कैश। कितना कैश आ रहा है सर? 25,000। तो बच्चों यहाँ पे मेंशन कर दीजिए आप लोग 25,000। अब ये तो हो गया आपके लिए रिसोर्स, लेकिन इसका सोर्स क्या था, ये आया कहाँ से? सर इसको बिजनेसमैन लेकर आया है। तो बिजनेसमैन बिजनेस में जब भी इन्वेस्ट करता है उसको अपन लोग क्या बोलते हैं? कैपिटल। तो यहाँ पे कैपिटल कितना हो जाएगा सर? 25,000। तो ये बच्चों हमारा जो पहला ट्रांजैक्शन है वो कंप्लीट हो चुका है। अगले ट्रांजैक्शन में हमसे बोला जा रहा है purchase goods from Shyam rupees ten thousand. तो ये जो आपने गुड्स परचेज करे ना बच्चों, क्रेडिट पे परचेज किए, इट्स अ क्रेडिट ट्रांजैक्शन। तो यहाँ पर आपको मेंशन करना पड़ेगा कि आपने किया क्या है। तो सर यहाँ पे हम लोग लिख देंगे परचेज्ड गुड्स फ्रॉम श्याम। किससे परचेज किया हम लोगों ने? सर श्याम से परचेज किया। अब ध्यान से देखना बेटा, इसके इफेक्ट निकालिए इस ट्रांजैक्शन के। सर पहले तो हम लोग गुड्स खरीद के लेकर आ रहे हैं, तो इससे हमारा जो स्टॉक है वो क्या हो जाएगा? इंक्रीज हो जाएगा। और स्टॉक हमारे लिए क्या होता है सर? एसेट होता है। तो यहाँ पे आप लोग एक स्टॉक नाम का अकाउंट ओपन कर लीजिए। कितने के स्टॉक परचेज किए हैं सर हम लोगों ने? टेन थाउजेंड रुपीज़ के। अब अगर मैंने कैश में खरीदा होता ना तो मैं इसमें से जो है आपका टेन थाउजेंड क्या कर देता, माइनस कर देता। लेकिन ये जो गुड्स है मैंने कैश में नहीं खरीदे, ये गुड्स मैंने क्रेडिट पे परचेज किए। क्रेडिट में परचेज करने से हमारी जो है लाइबिलिटी क्रिएट हो जाती है। तो यहाँ पर बच्चों एक श्याम नाम की लाइबिलिटी क्रिएट हो जाएगी। कितना अमाउंट है इसका सर? टेन थाउजेंड। वापस से देखो बच्चों, ये जो आपके पास रिसोर्स था ना, अब की बार उसका सोर्स क्या है? इंटरनल नहीं है, एक्सटर्नल है। बिजनेसमैन लेकर नहीं आ रहा है, हमने किसी बाहर वाले से लिया है। खैर छोड़िए, अब दोनों अगर आप टोटल करेंगे तो कितना हो रहा है सर? हमारे पास टोटल थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज के एसेट्स हो रहे हैं। Out of thirty five thousand, twenty five thousand किसका कॉन्ट्रीब्यूशन है? ओनर का। और आउटसाइडर कॉन्ट्रीब्यूशन कितना है? Ten thousand. दैट्स वाई बोला जाता है बच्चों, assets always equals to capital plus liabilities. यही बस मैं आप लोगों को यहाँ पे प्रूफ करके दिखाना चाहता हूँ। तो रही बात accounting equation की, तो उसके बाद बच्चों यहाँ पर आप लोग एक जो है सिंगल लाइन ड्रॉ करेंगे और सिंगल लाइन ड्रॉ करने के बाद ना आपको यहाँ पे इनके रिवाइज्ड जो है स्टेटस पता लगाने पड़ेंगे कि भाई अब हमारे एसेट्स और liabilities कितने के हो चुके हैं। तो जैसे ही दो ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाए उसके बाद आप लोग यहाँ पे लिख दीजिएगा न्यू इक्वेशन। तो यहाँ हम देखेंगे कि हमारे पास जो कैश रखा है वो अभी भी कितना रखा है सर? ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। हमारे पास जो स्टॉक रखे हैं वो कितने के रखे हैं सर? टेन थाउजेंड। हमारी जो कैपिटल है वो कितनी चल रही है सर? ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। और अभी भी सर हमारे पास एक लाइबिलिटी है कि हमको शाम को पे करना है कितना? टेन थाउजेंड। अगले ट्रांजेक्शन में आते हैं, sold goods to Sohan costing rupees eighteen hundred for rupees fifteen hundred. ध्यान से देखो, ये जो बंदा है ना, ये बिजनेस यहाँ पे अब लॉस में करने जा रहा है अपना। इसने गुड्स बेचे हैं एटीन हंड्रेड वाले, कितने में बेचे हैं? फिफ्टीन हंड्रेड में। तो थ्री हंड्रेड रुपीज का क्या हो जाएगा? लॉस हो जाएगा। और एक और चीज, ये जो गुड्स बेचे जा रहे हैं ना बच्चों, क्रेडिट पे बेचे जा रहे हैं, उधार में बेचे जा रहे हैं। तो यहां पर अपन लोग मेंशन कर देते हैं सोल्ड गुड्स टू सोहन। अब सोहन है कि मोहन है? सर सोहन ही है। चलिए, तो सबसे पहले हम लोग जो गुड्स हैं, गुड्स कितने के? एटीन हंड्रेड के। तो भैया काम करो, अपने आप को ना आप किसी दुकान में बैठा लो। अब मैं एक दुकान में बैठा हूँ, अब मैंने यहाँ पे गुड्स क्या कर रहा हूँ, बेच रहा हूँ, तो ऑब्वियस सी बात है हमारा जो स्टॉक है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और वो गुड्स कितने के थे? एटीन हंड्रेड के। तो हमने स्टॉक को क्या कर लिया, कम कर लिया, कितने से? एटीन हंड्रेड से। अब ये जो मैंने गुड्स बेचे वो बेचे हैं फिफ्टीन हंड्रेड में सोहन को उधार में, मतलब मुझे अब इससे पैसा लेना बाकी है। हर वो पर्सन जिससे पैसा लेना बाकी है वो हमारे लिए क्या कहलाता है सर? डेटर।
तो यहाँ पर बच्चों आ जाएगा अब आपका कौन, डेटर। डेटर की जगह पे काम करिएगा बच्चों, उसका जो नेम है ना वही मेंशन कर दीजिएगा, वो ज़्यादा सही रहेगा। तो यहाँ पर इसका जो नाम है बच्चों, नाम अगर हम पर देख लें तो सर वो है सोहन। तो सोहन नाम का डेटर बना लो यहाँ पे कि सर सोहन से हमको कितना लेना है, 1500। अब आप देखो 1800 के गुड्स अगर 1500 में बेचोगे तो 300 रुपीज़ का हमको क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। और प्रॉफिट एंड लॉस हमेशा बिजनेसमैन को दिया जाता है, इसलिए कैपिटल में से 300 रुपीज़ क्या कर दिए जाएंगे, माइनस कर दिए जाएंगे। जैसे ही आपका यहाँ पे बच्चों ट्रांजैक्शन कंप्लीट होता है, आप यहाँ पर एक वापस से सिंगल लाइन ड्रॉ कर दीजिए और आपके जो रिवाइज स्टेटस हैं assets और liabilities के, वो रिवाइज स्टेटस वापस से पता लगा लीजिए। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा अब क्या, न्यू इक्वेशन। तो फिलहाल पोजीशन ये है कि हमारे पास जो कैश है वो है 25,000 का। अब इसमें से 1800 सब्ट्रैक्ट कर दूंगा तो सर हमारे पास जो स्टॉक बचे हैं वो बचेंगे 8200 के, और हमको एक डेटर है सोहन नाम का जिससे 1500 रुपीज़ लेना है। इसके बाद बच्चों अगर हम लोग यहाँ पे कैपिटल की पोजीशन देखें तो सर वो है 24,700। और इसके बाद हम देख सकते हैं कि सर यहाँ पर हमारे पास श्याम नाम के जो लाइबिलिटी है उसको हमको अभी भी कितना पे करना है, 10,000। नेक्स्ट नेक्स्ट ट्रांजैक्शन में हमसे बोला जा रहा है Muskan withdrew from business rupees five thousand. तो लास्ट ट्रांजैक्शन में बच्चों इसको देख लेते हैं किस तरीके से हम लोगों को यहाँ पे डील करना है। तो मुस्कान ने क्या करा है सर, 4000 विड्रॉ कर लिया, तो ट्रांजैक्शन नंबर बच्चों यहाँ पे लिख दो 4 और यहाँ लिख दीजिए कुछ भी sweet and simple cash withdrew. अब हमारी जो बिजनेस वुमेन है मुस्कान, वो 5000 रुपीज क्या कर रही है, विथड्रू कर रही है। तो ऑब्वियसली बात है जो कैश का बैलेंस है वो पहले के कंपैरिजन में क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ये इसका पहला इफेक्ट है। अगला इफेक्ट ये है कि अगर आप अपने बिजनेस से कैश विड्रॉ कर लेंगे तो आपकी जो कैपिटल है वो भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो यहाँ पे बच्चों मैंने इसके जो दोनों इफेक्ट है वो मेंशन कर दिए। उसके बाद यहाँ पे अगेन वापस से एक सिंगल लाइन हम लोग यहाँ पे ड्रॉ करेंगे और ये पता लगाएंगे कि हमारे रिवाइज्ड कैपिटल liabilities और हमारे जो assets हैं उनका क्या स्टेटस है। तो यहाँ लिख दूंगा बच्चों मैं न्यू इक्वेशन। यहाँ देखिए अब हमारे पास जो कैश है 25,000 था, उसमें से 5,000 मुस्कान ने विड्रॉ कर लिया, तो अब हमारे पास कितना कैश बचेगा सर, 20,000 प्लस हमारे पास जो स्टॉक है सर वो कितने के हैं, वो है 8200 के। हमको अभी भी अपने डेटर सोहन से कितना कलेक्ट करना है सर, 1500। इसके बाद आप देख सकते हैं 24,700 में से 5,000 की जो है ड्राइंग्स हो गई, तो, तो यहाँ कितना बचेगा सर, 19,700। और यहाँ पे अब हम लोग देख सकते हैं कि हमारे पास एक लाइबिलिटी है कितने की, 10,000 की। अब एक काम करना बच्चों, जरा इनको ऐड करके देखना। अगर हम इनको ऐड करेंगे तो हमारे जो रिसोर्सेज हैं वो हमारे सोर्सेज के बराबर ही होना चाहिए। तो टोटल कंट्रीब्यूशन कितना आया हमारे पास सर, 29,700। अब देखो आपके पास 29,700 के assets है कि भी नहीं, 20,000 प्लस 8 हो गया 28, 29। हाँ जी सर, यहाँ पर भी हमारे पास जो रिसोर्सेज हैं वो भी 29,700 की हैं। यही तो शो करती है accounting equation. एकदम क्लियर है। तो बच्चों यहाँ हम लोगों ने अपना क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट कर लिया। एक आध क्वेश्चन एक काम करते हैं, आप लोगों को और प्रैक्टिस करा देते हैं, ठीक है। पूरा खेल जो होता है बच्चों वो प्रैक्टिस का ही तो होता है, पूरा खेल जो होता है वो प्रैक्टिस का ही होता है। तो फॉर्मेट बने रहने देते हैं अपन लोग यहाँ पे, फॉर्मेट की हमको यहाँ पे जरूरत पड़ेगी, जहाँ से जो जो हटा सकते हैं बस वो वो सारी चीज़ें यहाँ पे हम लोग यहाँ से निकाल देते हैं। तो यहाँ पर आप लोग अगला क्वेश्चन जो है उसके लिए हो जाए तैयार। तो आप लोग भी जब तक अपनी नोटबुक में ना बच्चों फॉर्मेट जो है बिल्कुल एज इट इज इसी तरीके से आप लोग यहाँ पर फॉर्मेट को तैयार कर लें। तो फॉर्मेट हमारा बिल्कुल यही का यही यूज़ करने वाले हैं हम लोग। चलिए तो यहाँ सर एक काम करिए, पहले तो जो हमको लगेगा फॉर्मेट में वो तो मैं यहाँ मेंशन कर ही देता हूँ कि भाई सीरियल नंबर लगता है, ये मुझे इरेज नहीं करना चाहिए था हालांकि। ट्रांजैक्शंस, फिर वही बात कि सर एसेट्स जो होते हैं ना वो हमेशा किसके बराबर होते हैं, कैपिटल प्लस liabilities के। हमारे पास जो कुछ भी होता है वो दो ही जगह से आता है, ओनर्स फंड से और बोरोड फंड से। तो यहाँ इस तरीके से बच्चों आप लोग लिख लीजिए कैपिटल प्लस liabilities, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन हमने कंप्लीट कर लिया, क्वेश्चन नंबर टू में देखते हैं क्या है। Show the effect of the following transaction on the accounting equation. भैया इसी के लिए तो है बैठे हम लोग यहाँ पे। Started business with cash rupees fifty thousand. तो एक काम करिए, यहाँ पर सबसे पहले मेंशन कर दीजिए ट्रांजेक्शन नंबर वन, और बिल्कुल जितना स्वीट एंड सिंपल आप लोग यहाँ पे लिख सकते हैं उतना आप लोग यहाँ पे नरेशन टाइप का है बेसिकली अपने आप में। स्टार्टेड बिजनेस विथ कैश। चलिए स्टार्टेड बिजनेस विद कैश, कितना कैश आ रहा है हमारे पास सर? फिफ्टी थाउजेंड रुपीज। अब सोचिए यहाँ पर क्या चेंजेस होगा सर, बिजनेस में ना कैश नाम का जो एसेट है वो इंक्रीज हो जाएगा up to the extent of fifty thousand. और ये जो पचास हजार रुपए कहां से लेकर आए, बिजनेसमैन से लेकर आए हो कि आउटसाइडर से लेकर आए हो? सर बिजनेसमैन से लेकर आए। तो यहाँ पर हमारा जो कैपिटल है वो भी कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा फिफ्टी थाउजेंड। तो हो गए ना आपके रिसोर्स इक्वल्स टू सोर्स। अब आप चलिए अपने अगले ट्रांजैक्शन पे और रीड कर लीजिए। यहाँ पे अगले ट्रांजैक्शन में हमसे क्या बोला जा रहा है, सैलरीज पेड टू थाउजेंड। तो यहाँ पे लिख देंगे बच्चों हम लोग सैलरीज पेड कितना, टू थाउजेंड पे कर रहे हो। अब सैलरीज पे कर रहे हो तो यहाँ पे आपका जो कैश का बैलेंस है वो सैलरीज के एक्सटेंट तक क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। मेरी बात ध्यान से सुनना बच्चों, अगर आप थोड़ा सा भी कॉमन सेंस लगाने की कोशिश करो तो कैश है, कैपिटल है, मतलब assets है, कैपिटल है और liabilities है। यहां पे आपको कोई भी नॉमिनल नेचर का अकाउंट नहीं दिख रहा होगा। तो इसका मतलब यहां पर मैं एक्सपेंसेस और इनकम के अलग से अकाउंट ओपन नहीं कर सकता हूं।
तो जितने भी एक्सपेंसेस होंगे वो कहाँ से माइनस किए जाएंगे, कैपिटल से, और जितनी भी इनकम होगी वो कहाँ ले आके ऐड कर दी जाएगी सर, वो ले आके ऐड कर दी जाएगी हमारे कैपिटल में। तो अगर हम सैलरी पे कर रहे हैं तो सैलरी नाम का अलग से अकाउंट ओपन नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पे इफेक्ट सिर्फ और सिर्फ इन्हीं तीन चीजों में दिखाना होता है कि एसेट में कितना चेंज आ रहा है, कैपिटल में कितना चेंज आ रहा है और liabilities में कितना चेंज आ रहा है। तो ये जो नॉमिनल नेचर का अकाउंट है ना हमारा सैलरी, इसका अलग से आप अकाउंट नहीं ओपन करेंगे, क्योंकि ना तो ये एसेट है, ठीक है, लेकिन ये खर्चा है और हमारे लिए, इसलिए हम उसको कहाँ लेके चले आएंगे सर, आप उसको कैपिटल में ले आ से क्या कर दीजिएगा, माइनस कर दीजिएगा। तो इन शॉर्ट मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जितने भी आपके एक्सपेंसेस और इनकम है उनके अकाउंट ओपन मत करिएगा, जितने भी एक्सपेंस है कैपिटल में से माइनस कर दीजिएगा और जितनी भी इनकम है कैपिटल में ऐड कर दीजिएगा। अब एक काम करिए, यहाँ पे अपनी एक न्यू इक्वेशन बना लीजिए। तो सर अब हमारे पास जो कैश है ना वो बचा है 48,000 का, और सर हमारे जो लाइबिलिटी साइड में, या ऐसा बोलना चाहिए जो हमारा कैपिटल है वो भी कितने का हो जाएगा सर, 48,000 का। अब हम यहाँ पे बच्चों जल्दी से अगला ट्रांजैक्शन उठा लेते हैं। ट्रांजैक्शन नंबर 3 बोल लो उसको या सी बोल लो। वेजेस आउटस्टैंडिंग है कितने की, 200 की। चलो बड़ा जबरदस्त ट्रांजैक्शन मिला भाई, वेजेस आउटस्टैंडिंग 200। समझने की कोशिश करना बच्चों। वेजेस आउटस्टैंडिंग का मतलब होता है wages due but not paid, मतलब वेजेस नाम का खर्चा हो गया है लेकिन अभी आपने कैश में पे नहीं किया है। तो चूंकि वेजेस नाम का खर्चा तो हो चुका है इसलिए हम लोग कैपिटल में से क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, लेकिन आपने पे नहीं किए तो एक लाइबिलिटी क्रिएट हो जाएगी कि अभी हमको पे करना बाकी है। तो मैं यहाँ पे उसके लिए एक अकाउंट ओपन कर दूंगा आउटस्टैंडिंग वेजेस, और यहाँ पे बच्चों आप लोग एक नई लाइबिलिटी क्रिएट कर लीजिएगा कितने की, 200 रुपीज़ की। जैसे हमारे यहाँ पे ट्रांजेक्शन कंप्लीट हो जाता है, अब बच्चों यहाँ पर हम लोग वापस से रिवाइज हमारे एसेट्स, कैपिटल और liabilities का स्टेटस पता लगाएंगे। तो कैश अभी भी हमारे पास कितने का है सर, 48,000 का, और यहाँ पर अब सर कैपिटल हो चुका है 47,800 का, और सर 200 रुपीज़ की जो है अभी हमारी liabilities. आप किसी भी स्टेज पे देख लो यार, हर बार आपके एसेट्स जो हैं वो कैपिटल प्लस liabilities के बराबर ही निकल कर आ रहे हैं। अब हम क्या करेंगे सर, अब आप अगला ट्रांजेक्शन सॉल्व कर दीजिए। अगले ट्रांजैक्शन में आपसे बोला जा रहा है interest due but not paid. जानबूझ के मैंने थोड़े से क्रिटिकल ट्रांजैक्शंस लिए हैं, उसके बाद फिर से हम लोग एक आधे कोई इजी क्वेश्चन कर लेंगे। Interest due but not paid. अब interest due but not paid तो यहाँ पे मैं लिख देता हूं interest due but not paid. Interest due but not paid का मतलब बच्चों इंटरेस्ट नाम का खर्चा हो चुका है लेकिन अभी आपने कैश में पे नहीं किया है, तो खर्चा तो हो चुका है ना। कितने का था इंटरेस्ट, 100 रुपीस का। हाँ जी सर 100 रुपीस का। तो यहां पर खर्चा तो हो चुका है तो 100 रुपीस क्या कर दूंगा, यहां से माइनस कर दूंगा। लेकिन सर हमने ना पे नहीं किए, तो बच्चों अगर आप पे नहीं करोगे ना तो भाई लाइबिलिटी क्रिएट हो जाएगी आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट के नाम से। बच्चों यहां पर हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, एक अकाउंट ओपन करना पड़ेगा और यहां पे मैं 100 रुपीस क्या कर दूंगा, अब ऐड कर दूंगा। अब वापस से हम लोग क्या करेंगे सर, आप वापस से न्यू इक्वेशन पता लगा लीजिए।
तो यहाँ पर सर हमारे पास जो कैश है उसमें अभी भी 48,000 ही रखा हुआ है। यहाँ सर 47,700 हो जाएगा, 200 रुपीज़ सर वेजेस के देने और 100 रुपीज़ आपको इंटरेस्ट के देने। अब मैं आ रहा हूँ बच्चों हमारे बिल्कुल जो लास्ट ट्रांजेक्शन है, और लास्ट ट्रांजेक्शन में हमसे बोला जा रहा है rent paid in advance 150, अच्छे से समझना। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ rent paid in advance. Rent आपने पे कर दिया है एडवांस में, अब ये खर्चा नहीं है, अभी खर्चा नहीं हुआ है भाई। कोई चीज़ अगर मैंने पहले से पे कर दी तो खर्चा थोड़ी नहीं कहलाएगा, खर्चा तो तब कहलाता है जब हम उनकी सर्विसेज को यूज़ कर लेते हैं। तो जैसे ही मैंने एडवांस में पे किया ना बच्चों, मेरे लिए एक एसेट क्रिएट हो गया कि मुझे अभी उसके अगेंस्ट में सर्विसेज लेना बाकी है। तो मैं यहाँ पे एक प्रीपेड रेंट नाम का क्या कर दूंगा, अकाउंट ओपन कर दूंगा, कितने से, 150 से। और लिखा है पेड, मतलब आपका जो कैश है वो आपने क्या कर दिया होगा, पे कर दिया होगा, तो इससे हमारा जो कैश का बैलेंस है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो 150 हम लोग माइनस कर देंगे कहाँ से, आपके कैश में से। तो जो यहाँ पर ये क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। सीखा क्या वो मैं आपको बताता हूँ, सीखा हमने क्या यहाँ पे वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपने देखा कि सैलरीज हमने पे करी तो कैश में से कम हो जाएगा, चूंकि एक्सपेंस हो चुका है इसलिए हमने कैपिटल में से माइनस कर दिया। वेजेस आउटस्टैंडिंग थे, चूंकि एक्सपेंस हो चुका है इसलिए मैंने कैपिटल में से माइनस किया, लेकिन पे नहीं किया तो क्या क्रिएट हो गई, लाइबिलिटी। अगर पे कर दिया होता तो कैश में से माइनस हो जाता। बिल्कुल अगला ट्रांजेक्शन भी वैसे ही था, interest due but not paid, खर्चा हो चुका है इंटरेस्ट नाम का लेकिन पे नहीं किया। अगर आपने पे कर दिया होता तो कैश में से माइनस कर देते, नहीं पे किया इसलिए लाइबिलिटी क्रिएट हो गई। अगला है प्रीपेड हमारा जो है रेंट है, हमने एडवांस में रेंट दे दिया, मतलब खर्चा नहीं हुआ। चूंकि खर्चा नहीं हुआ ना इसलिए मैंने अभी कैपिटल में से माइनस नहीं किया, एक एसेट क्रिएट हो गई तो प्रीपेड रेंट नाम का हमने यहाँ पे एसेट बना लिया और हमारा जो कैश है उसमें से हमने इसको कम कर लिया। अब एक काम करिए बच्चों, न्यू इक्वेशन पता लगा लीजिए। अब आपके जो रिवाइज्ड एसेट्स हैं वो सर यहाँ पर हो रहे हैं 47,850 प्लस 150। इसके अलावा ये तो यहाँ पे एज इट इज़ आ जाएगा सर, कैपिटल है मेरी 47,700 और ये सर आउटस्टैंडिंग वेजेस 200 के हैं और 100 रुपीज़ का हमारे पास है आउटस्टैंडिंग आपका इंटरेस्ट। अब दोनों को ऐड करके देख लो भाई, बराबर ही आएगा। इधर कितना आ रहा है सर 48,000, यहाँ पर भी कितना आ रहा है 48,000, एकदम क्लियर है। तो यहाँ बच्चों एक काम करते हैं, अब हमने क्वेश्चन को समझ लिया है कि हमारे पास जितने भी रिसोर्सेज होते हैं they are always equals to sources. तो यहाँ पर अब एक काम करिए, वापस से अपन चलते हैं अब अपने अगले क्वेश्चंस की तरफ। और ज़्यादा इसमें कुछ ऐसा प्रैक्टिस करने के लिए है नहीं, ये छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स हैं जो ऑलरेडी मैं आप लोग को सामने बच्चों यहाँ पे बहुत डिटेल में मैंने एक्सप्लेन कर दिए हैं। तो जितनी ज़रूरत की चीज़ें वो मैं यहाँ पे उठा रहा हूँ, बाकी सारी की सारी चीज़ें हम लोग इरेज कर रहे हैं क्योंकि बार-बार हमें फॉर्मेट बनाने का जो है वो झंझट नहीं रहेगा। आप लोग जरूर बना लेना भैया, बना बनाया फॉर्मेट यूज़ मत करना।
Assets equals to capital plus liabilities. चलिए प्रैक्टिस सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, तो प्रैक्टिस के लिए भैया और क्वेश्चन चाहिए होंगे तो लीजिए एक क्वेश्चन और ले लेते हैं। सर यहां पर ना लिखा हुआ है स्टार्टेड बिजनेस विद कैश। देखो भाई हर वीडियो में बार बार बोलना पड़ता है क्योंकि आप ऐसा करते नहीं हो, वीडियो देखनी नहीं है भाई, पेन उठाइए और अपनी नोटबुक उठाइए और साथ साथ सॉल्व करिए, तब तो इतनी मेहनत करेंगे अपन लोग। Started business with cash rupees one lakh. चलिए बहुत जल्दी हो जाएगा अब तो ये वाला क्वेश्चन। सर यहाँ पर ना सबसे पहले आप मेंशन कर दीजिए कि हो क्या रहा है। तो हमने बिजनेस स्टार्ट किया तो मैं लिख दूंगा स्टार्टेड बिजनेस विथ कैश। कितना कैश है? वन लाख रुपीस। कैश हमारे लिए क्या होता है? एसेट। तो इससे आपका एसेट क्या हो जाएगा? इंक्रीज हो जाएगा। भाई ये जो रिसोर्स है इसका सोर्स क्या है, कौन लेकर आ रहा है बिजनेस में? सर ये बिजनेसमैन लेकर आ रहा है, तो यहाँ पर वन लाख आपका क्या हो जाएगा? कैपिटल। अगला ट्रांजैक्शन क्या है? Purchase goods for cash twenty thousand and credit. On नहीं है बच्चों ये, ठीक है, ये हमारे लिए क्या है? एंड है। तो यहाँ आपसे कह रहे हैं कि गुड्स हमने खरीदा है ट्वेंटी थाउजेंड का कैश में और थर्टी थाउजेंड का क्रेडिट में। तो यहाँ पर आप लिख दीजिए भाई जो हो रहा है, purchased goods for cash and on credit. एक बार क्वेश्चन फिर से देख लो, ट्वेंटी थाउजेंड के कैश में खरीद रहे हो, थर्टी खरीद रहे हो आप लोग क्रेडिट में। टोटल कितने के गुड्स खरीद रहे हैं सर? पचास हजार के। तो मेरा जो स्टॉक नाम का एसेट है वो इंक्रीज हो जाएगा कितने से सर? फिफ्टी थाउजेंड से। अब फिफ्टी थाउजेंड के जब मैं गुड्स खरीदा तो इसमें से मैंने कैश में कितने के लिए सर? ट्वेंटी के। तो भाई पेमेंट करनी पड़ेगी ना, पेमेंट करेंगे तो सर हमारा जो कैश है वो क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। और जो रिमेनिंग थर्टी थाउजेंड है उसका पेमेंट करना अभी बाकी है, तो बच्चों एक लाइबिलिटी क्रिएट हो जाएगी कि मुझे अपने क्रेडिटर को पेमेंट करना बाकी है। कितना पेमेंट करना बाकी है सर? थर्टी थाउजेंड। ठीक है, आगे बात समझ में? तो एक बार फिर से समझ लीजिए, टोटल गुड्स कितने के खरीद रहे हैं? फिफ्टी थाउजेंड के, तो एसेट कितने से इंक्रीज हो जाएगा? स्टॉक नाम का फिफ्टी थाउजेंड से। कैश में पेमेंट कर दिया ट्वेंटी थाउजेंड, तो कैश में से माइनस कर लो और थर्टी देना बाकी है, तो लाइबिलिटी क्रिएट हो गई। अब यहाँ पे बच्चों अपनी न्यू इक्वेशन तो जरा पता लगा लो। सर यहाँ पे ना एट्टी थाउजेंड रुपीज़ का कैश बचा है, फिफ्टी थाउजेंड का सर हमारे पास जो है स्टॉक है, और हमारी कैपिटल है सर वन लाख रुपीज़ की, और हमारे पास सर जो लाइबिलिटी है वो है अभी भी थर्टी थाउजेंड की। इन दोनों को ऐड कर लो, टोटल एसेट्स कितने के हो रहे हैं sir? One thirty. Out of one thirty owners contribution one lakh, outsiders contribution thirty thousand. ऐसे भी आप लोग इसको समझ सकते हैं। अगले ट्रांजैक्शन में बोल रहे हैं sold goods for cash costing rupees ten thousand and on credit fifteen thousand, both at a profit of twenty percent. ये हुई ना बात, इसको कहते हैं यार ट्रांजैक्शन। तो यहां पर हमने गुड्स में बेचे हैं, गुड्स बेच रहे हैं कैश में कितने के? टेन थाउजेंड के ट्वेंटी परसेंट के प्रॉफिट पे, और क्रेडिट में बेच रहे हैं फिफ्टीन थाउजेंड के, वो भी ट्वेंटी परसेंट के प्रॉफिट पे। एक काम करो बच्चों, मैं इसको मान लेता हूं कि ये दो ट्रांजैक्शन है, ठीक है। तो यहां मैं लिख देता हूं sold goods for cash and on credit तो टेन थाउजेंड के गुड्स बेच रहा हूँ ट्वेंटी परसेंट के प्रॉफिट में, कैश में, ठीक है। इसको मैं पहले ट्रीट कर लेता हूँ, ये लीजिए sold goods for cash costing ten thousand, इसको मैं पहले ट्रीट करूंगा। और उधार में बेच रहे हैं पंद्रह हज़ार के, उसको भी मैं हम क्रेडिट में ट्रीट करेंगे। और यहाँ पर बच्चों दोनों पे ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट है, बड़े आराम से चलेंगे। सबसे पहले देखो जो मैं कैश में गुड्स बेच रहा हूँ, कितने के गुड्स बेच रहा हूँ सर, टेन थाउजेंड के। तो इससे जो मेरा स्टॉक है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, up to the extent of ten thousand. अब ट्वेंटी परसेंट के प्रॉफिट पे बेचूंगा तो ध्यान से देखिएगा, दस हज़ार रुपये का तो सर हमारा क्या हो गया कॉस्ट, इस पे ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट कमाना है तो कितना हो जाएगा सर दो हज़ार। मतलब मैं ये माल बेचूंगा कितने में सर, आप माल बेचोगे बारह हज़ार रुपये में, एकदम क्लियर है। तो यहाँ पर बच्चों दस हज़ार वाले गुड्स दो बीस परसेंट के प्रॉफिट के साथ बारह हज़ार में बेचे जाएंगे। और ये जो गुड्स बेचे जा रहे हैं ये कैश में बेचे जा रहे हैं, तो मुझे यहाँ पे कैश कितना मिल जाएगा सर, ट्वेल्व थाउजेंड। फाइन। अब दस हज़ार के अगर गुड्स बारह हज़ार में बेचोगे तो सर दो हज़ार का हो जाएगा हमको प्रॉफिट। तो यहाँ पे टू थाउजेंड का प्रॉफिट मैंने कैपिटल में क्या कर दिया, ऐड कर दिया है। भाई बिजनेसमैन बिजनेस कर ही क्यों रहा है, प्रॉफिट कमाने के लिए किसको मिलेगा, बिजनेसमैन को। अब आते हैं भैया क्रेडिट वाले पे। यहाँ देखो पंद्रह हज़ार के गुड्स बेचूंगा बीस परसेंट के प्रॉफिट पे, लेकिन सर अब की बार उधार में बेचोगे आप तो कैलकुलेशन तो देख लो, पंद्रह हज़ार का गुड्स है, बीस परसेंट का इसका प्रॉफिट हो जाएगा कितना सर, थ्री थाउजेंड। मतलब गुड्स कितने में बेचूंगा सर, एटीन थाउजेंड में। कैश में नहीं बेच रहा हूँ सर, क्रेडिट पे बेच रहा हूँ, तो एक डेटर क्रिएट हो जाएगा, एक एसेट क्रिएट हो जाएगा कितने हज़ार का, अठारह हज़ार रुपये का। तो यहाँ पर हम लोग इसका मैं आपको ट्रीटमेंट बता दूँ जरा किस तरीके से करना है आप लोगों को। तो यहाँ सबसे पहले भाई हमारे गुड्स कम हो जाएंगे कितने के सर, फिफ्टीन थाउजेंड के। अब ये गुड्स आपने जिसको भी बेचे, उधार में बेचे, उससे पैसा लेना हमको क्या है अभी बाकी है, तो पैसा लेना बाकी है तो वो बंदा हमारे लिए क्या बन जाएगा सर, डेटर। डेटर नाम का एसेट क्रिएट कर लो, कितने से, एटीन थाउजेंड से, और पंद्रह हज़ार का माल अठारह हज़ार में बेचोगे तो प्रॉफिट कितने का हो जाएगा, तीन हज़ार का। तो बच्चों इसी ट्रांजैक्शन को बार बार मैं तो आपसे कह रहा हूँ कि भाई पीछे करिए, रिवाइंड करिए और उसको बार बार देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। और जैसे ही हमने ये कर लिया, इसके बाद हमारा अगला स्टेप क्या होता है सर, हम यहाँ पे अब रिवाइज वैल्यू पता लगाएंगे जिसको बोलते हैं न्यू इक्वेशन। तो यहाँ सर अब एक काम करिए, आप इसको इन दोनों को प्लस कर लीजिए, तो नाइन्टी टू थाउजेंड रुपीज़ का तो हमारे पास कैश रखा हुआ है, प्लस फिफ्टी थाउजेंड में से ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के तो सर आपके जो स्टॉक है वो कम हो चुका है। हमको अपने डेटर्स लेना है सर एटीन थाउजेंड, और सर हमारी कैपिटल की रिवाइज वैल्यू है वन लाख फाइव थाउजेंड, और सर एक क्रेडिटर है जिसको अभी भी तीस हज़ार रुपये देना बाकी है। और अब आते हैं बच्चों हम लोग अब अपने अपने पेड सैलरीज एट थाउजेंड। अभी मैंने आपको प्रीवियस क्वेश्चन में समझाया था कि भाई यहाँ पे सिर्फ एसेट के अकाउंट खोलते हैं, कैपिटल और liabilities का अकाउंट खुलता है, कोई भी एक्सपेंस और इनकम का अलग से अकाउंट ओपन नहीं करना है, उसको डायरेक्ट कैपिटल में से क्या करना है, प्लस माइनस करना है। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ पेड सैलरीज, कितना पे कर रहे हो, एट थाउजेंड, तो भाई कैश में से कितना कम हो जाएगा सर, एट थाउजेंड, और खर्चा है तो मालिक से ले लो, तो कैपिटल में से कितना कम हो जाएगा, एट थाउजेंड। अब नाइन्टी टू थाउजेंड में से बच्चों आप लोग माइनस कर दीजिए एट थाउजेंड, करो भाई करो, सर ये निकल कर आएगा हमारा 84,000। स्टॉक हमारे पास अभी भी कितने का है सर? 25,000 का। 18,000 हमको अपने डेटर से लेना है सर। अब हमारे पास जो यहाँ पर कैपिटल बचा है वो बचा है 97 का, और सर आपको अपने क्रेडिटर को देना है 30,000। अब एक बार एक काम करिए, क्रॉस चेक कर लेते हैं कि हमारे जो रिसोर्सेज हैं वो हमारे सोर्सेज के बराबर हैं कि नहीं। तो 97,000 में भाई काम करो आप लोग, प्लस कर दो 30, सर ये निकल कर आएगा 1,27,000। और यहाँ देख लेते हैं 84, 25 और 18 आपको जो है बच्चों ऐड करना है। तो पहले 84 में मैं काम करता हूँ, सबसे पहले यहाँ पे 18 ऐड कर देता हूँ। तो 84 हो गया, 94, 1,02,000, इन दोनों का एडिशन 1,02,000 हो रहा है, उसमें 25 और ऐड कर दीजिए तो ये हो जाएगा 1,27,000। तो यहां देख सकते हैं कि मैंने आपको प्रूफ करके दिखा दिया है कि जितने भी हमारे पास, जितने भी बच्चों हमारे पास रिसोर्सेज होते हैं वो हमेशा सोर्सेज के बराबर ही होंगे, या फिर जितने भी हमारे पास assets होते हैं वो हमेशा कैपिटल प्लस liabilities के बराबर ही होंगे। तो यहां बच्चों हमने इसका इंट्रोडक्शन लिया था, कुछ न्यूमेरिकल्स में भी हमने डील कर लिया है। इसके बाद बच्चों इसका एक पार्ट और बचा है अभी हमारे पास, जिसमें हम बात करेंगे calculation of opening capital, closing capital, profit and loss, assets, liabilities. तो ये सब बच्चों हम अपने नेक्स्ट वीडियो में कवर करने वाले हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं बच्चों अगले वीडियो में। जय हिंद।